मैं आपको बताना चाहूंगा CBI की कारेश है ली CBI ने पिछले आठ सालों में 2014 से लेकर 2022 अंथ तक जितने मुकद में दर्च करे उसमें से 95 प्रतिशत मुकद में विपक्षी दल और विपक्षी दल के नेताओं पे दर्च करे 95% of the corruption cases, alleged corruption cases registered by the Central Bureau of Investigation since 2014 to 2022 have been cases against members of non-BJP political parties, members of the opposition मैं आपको बताना चाहूंगा party-wise breakup की कितने मुकद में CBI ने कौन सी पर्टी के नेताओं के खिलाफ करें है त्रेनमूल कॉंग्रेस के 30 नेताओं के उपर 30 leaders के उपर CBI ने मुकद में दर्च कियों है Congress party, Indian National Congress के 26 नेताओं के खिलाफ CBI ने मुकद में दर्च करें है RJD, बिहार की party है, RJD के खिलाफ 10 मुकद में दर्च कियों है बीजू जनतादल, उडीसा की party, नवीन पटनाएक साब की party बीजू जनतादल के 10 नेताओं के खिलाफ मुकद में दर्च कियों है YSRCP, आंधरप्रदेश की party, इनके खिलाफ 6 मुकद में CBI के दर्च कियों है BSP, वहुजन समाजवादी party, इसके 5 नेताओं के खिलाफ CBI ने मुकद में दर्च करें चंदरबाबु नाइडू की party, DDP, उनके खिलाफ 5 मुकद में CBI ने दर्च करें आम आदमी party, हमारी party, इसके खिलाफ 4 नेताओं के खिलाफ CBI ने मुकद में दर्च करें समाजवादी party, 4 नेताओं के खिलाफ CBI के मुकद में AIA DMK, चार नेताओं के खिलाफ CBI के मुकदमें, CPM, वामपंथी, CPM के खिलाफ, चार नेताओं के खिलाफ CBI ने मुकदमें दर्च करें हैं, NCP, तीन नेताओं के खिलाफ CBI के मुकदमें दर्च करें हैं, NC, National Conference, दो नेताओं के खिलाफ CBI के मुकदमें, DMK, दो नेताओं के ख खिलाफ CBI का मुकदमा, TRS दो नेताओं के खिलाफ CBI के मुकदमा, ये CBI की कारश है लिए, इन एजंसियों का ऐसा राजनेतिक प्रयोग तो आजाद भारत के तिहास में आज तक नहीं हुआ, और मकसद एक है कि इस देश को विपक्ष मुक्त कर दो, इंडिया को oppositionless कर दो, और भारत के लोगतंत्र को एक तंत्र में बदल दो, तबदील कर दो, convert democracy into autocracy, and make India an oppositionless country, एक ही लक्षे है कि भारत देश में एक ही पार्टी हो, और एक ही नेता हो, और कोई गैर भाजपा पार्टी, या गैर भाजपा नेता, इस देश में सर उठाने की भी हिम्मत ना करे, एक एक नेता को पकड़ पकड़के, जेल में डालो, जेल में डालो, पार्टीों की दुकानों पर, पार्टीों की राजनेतिक, जो कारे शैली है, जो उनकी election नंड़ने की शमताएं हैं, जैसे पार्टी चलती है, उस सब को खतम करो, बरबाद करो, और एक ही पार्टी इस देश में बचे, भारतिय जनता पार्टी, ये लोकतंत को एक तंतर में बदलने की, तबदील करने की भारतिय जनता पार्टी की कोशिश चल रही है,